नमस्कार। आज kahanigold में सुनिए सरोजिनी नौटियाल जी की लिखी कहानी आउटसाइडर। इस समय तो वहाँ सुबह के दस बज रहे होंगे। रोहित चाय नाश्ता कर चुका होगा अब तक। भारत में रात के ग्यारह बज रहे हैं। पूरे ग्यारह घंटे का अंतर है। रोहित को अमेरिका गए डेढ़ माह हो गए। थोड़ा बहुत तो रम गया होगा। आजकल के बच्चों का एक्सपोजर पहले से ही अच्छा खासा हो जाता है। रात दिन इंटरनेट में लगे रहते हैं। कहाँ क्या हो रहा है, सब जानकारी रखते हैं। मुक्ता ने घड़ी पर नज़र डाली, स्काइप की सेटिंग ठीक की। रोहित बेटे, हो गया नाश्ता पानी? कैसा चल रहा है? आज तो छुट्टी होगी। हाँ मम्मी, छुट्टी है, नाश्ता आराम से करूँगा। रोहित का स्वर अलसाया हुआ था। अभी तक कुछ नहीं लिया? टाइम से खाया कर। बन गए होंगे तेरे यार दोस्त, अब तो नहीं आती होगी घर की याद। मुक्ता भावुक हो उठी। हाँ सब ठीक है, यार दोस्त तो इंडिया में रह गए, मैं तो अभी वैसे भी आउटसाइडर हूँ। अच्छा मम्मी, रखता हूँ अभी, आप लोग अपना ध्यान रखिए। ठीक है, प्यार बेटा। मुक्ता उदास हो गई। ऐसे ही नहीं कहा गया, दूर के ढोल सुहावने, कितनी फीकी फीकी थी उसकी बातें। आउटसाइडर, कितना अकेलापन है इस शब्द में। मुक्ता ने भोगी है इसकी तलखी, वह भी अपनों के बीच। तू तो बेटा बाहरी लोगों के बीच है, आज नहीं तो कल तेरे कुछ मित्र बन जाएंगे, तब नहीं रहेगा तू आउटसाइडर। मैं मैं तो बेटा अभी तक हूँ। नई नई शादी हुई थी। सुमित रेजर के प्रशिक्षण के लिए नैनीताल चले गए। हफ्ते भर के लिए आए थे। रिश्ते के देवर मजाक में, भाभी जी इस गर्मी में आप यहाँ क्या करेंगी, आप भी भैया के साथ नैनीताल चली जाइए, कहकर मेरे दिल को गुदगुदा देते। नादान थी, सोचती क्या पता ऐसा हो सकता हो, पर यह बात ही रह गई। यह कहाँ संभव था। मीतू, ध्यान से अपनी ट्रेनिंग पूरी करना, अभी तक अच्छे नंबर आए हैं तेरे। सास जी इन वाक्यों को बोलने में जो दम लगाती, उससे ये वाक्य धमकी जैसे लगने लगते। मेरे दिल पर बोझ बढ़ जाता। धीरे धीरे मेहमान विदा हो गए। सास जी अपनी बेटी और छोटे पुत्र के साथ अपनी पहले वाली दिनचर्या में आ गई थीं। दीदी भी अक्सर शाम को आ जाती थी। दीदी का घर यहाँ से अधिक दूर नहीं है। नहर नहर जाएं तो एक किलोमीटर होगा। सड़क से डेढ़ किलोमीटर पड़ता है। दीदी पैदल नहर के रास्ते से आती हैं। इधर छोटा सा बाजार है। ज़रूरत का सामान, साग सब्जी खरीदी और अपनी माँ के यहाँ भी अपनी उपस्थिति दे दी। उधर दिन सरकता है, इधर घर दीदी की राह देखने लगता है। शाम होते ही दीदी के आने पर घर का कोरम पूरा हो जाता। ससुर जी के असमय चले जाने के धक्के को परिवार ने बड़े धैर्य और हिम्मत से झेला था। अपनी एकजुटता की ताकत को आजमा चुका था। दुश्मनी किसी से नहीं और भरोसे की अपेक्षा भी किसी से नहीं।
महत्व भी किसी का नहीं और प्रशंसा करना तो निठल्ले बैठे लोगों का काम होता है। अब मुक्ता किस बात पर मुंह खोले, वह चीजों से बतियाने लगी। ड्राइंग रूम में ससुर जी का बड़ा सा तैलचित्र लगा है। कलाकार ने अपनी तुलिका से प्राण तत्व उड़ेला है। उससे छवि में जो प्रभाव दिखाई देता है वह सास जी के कमरे में लगी उनकी फोटो में नजर नहीं आता। जिस प्रकार से परिवार उनको याद करता है, उनको प्रस्तुत करता है, उससे उनके समकालीन सब बौने हो जाते हैं। यहाँ तक कि उनके स्वयं के बड़े भाई का कद छोटा हो गया था। सुमित के पिताजी सिंचाई विभाग में ओवरसियर थे। मिलनसार तबीयत के व्यक्ति थे। रिटायर होते होते दो बड़ी जिम्मेदारियों को निभा गए, एक दीदी की शादी और दूसरा पहाड़ और नगर के युग्म से निकले सुंदर रमणीक अभिजात्य देहरादून में दो बीघे जमीन में बाग बगीचे से घिरा बसेरे का निर्माण। मकान बड़ा तो नहीं है मगर सुविधाजनक अवश्य है। सास जी में अपने मकान को लेकर बहुत स्वामित्व बोध है। ऐसे ही नहीं जोड़ा हमने ये सब, वे अपने बच्चों से कहती, तुम्हारे पापा की तपस्या और मेरी साधना। जाने क्यों मुझको ऐसा लगता कि उनका यह कथन केवल लड़कों के लिए है, क्योंकि परिवार ने ज़्यादा दाव लड़कों पर लगाया, बेटियां तो तपस्या और साधना में भागीदार बनी। ससुर जी रिटायर हुए ही थे कि परिवार अस्पताल के चक्कर काटने लगा। ससुर जी को फेफड़ों का कैंसर हो गया था। धूम्रपान के शौकीन थे। सास जी के प्रतिबंधों और चौकसी के बावजूद वे बीमारी की गिरफ्त में आने से बच नहीं पाए। सास जी ने कमर कसी और पूरे परिवार को एक टीम में बदल दिया। अपने साधनों से आगे जाकर उपचार चयन किया। बस विदेश गमन को छोड़कर इलाज की उन सारी संभावनाओं को आजमाया जो देश में मुमकिन थे। सेवा में तो कोई सुमित की माँ की बराबरी नहीं कर सकता। सेवा तो सुमित के पापा की हुई। जगदम्बा प्रसाद जी जैसी किस्मत सबकी नहीं होती। कुछ ऐसी बातें चर्चा के बीच कानों में पड़ती रहती। पिता तो हाथ नहीं आए, मगर पिता जाते जाते परिवार को सेवा का प्रतिदान परिवार की बढ़ी हुई प्रतिष्ठा के रूप में दे गए। सास जी टूटी पर अधिक मजबूती के साथ दोबारा खड़ी हो गईं। मायके की तरफ से बड़ा आत्मीय संबल रहा, परिवार को नहीं टूटने दिया। सुमित की खामोशी लंबी होते देख माँ ने जिन शब्दों में बेटे को दिलासा दी और हौसला बढ़ाया, वह उसने मुक्ता को जिस प्रकार पहली रात ही बताया, उससे उसे परिवार में सास की अहमियत का अंदाजा लग गया था। सुमित बोला था, मुक्ता जानती हो माँ ने क्या कहा? माँ ने कहा तू अपने दिल पर यह बोझ लेकर बैठ गया। पापा सब कुछ कर गए हैं बेटा, तू अपना भविष्य देख, मैं हूं ना, अपनी माँ का भरोसा कर। वैसे भी तुम मेरे साथ ही रहे हो, पापा तो नौकरी में इधर उधर रहे ज़्यादातर।
कल से तू अपने फुटबॉल की प्रैक्टिस में जाएगा। कहते कहते सुमित का चेहरा जिस आभा से प्रदीप्त हुआ, उसमें माँ के विराट स्वरूप को देख वह चौकन्नी हो गई। वह बहुत सरल, सहज वातावरण से आई थी, जहाँ माँ की सारी बातों को मानने की अनिवार्यता नहीं थी। माँ बस माँ है, प्यारी प्यारी माँ। प्रेम और अभाव में विहल कवि जयशंकर प्रसाद को अपना प्रिय कवि बताने वाली, ले चल मुझे भुलावा देकर मेरे नाविक धीरे धीरे को अपना थीम गीत मानने वाली, यथार्थ के दर्शन वाले पतिगृह में ज़िंदगी की पारी खेलने के लिए खुद को तैयार करने लगी। आखिर उसने रॉबर्ट ब्राउनिंग को भी पढ़ा था। अपने माता पिता को दिन प्रतिदिन की समस्याओं का निस्तारण करते देखा था। घर की गोष्ठी में कोई औपचारिक निमंत्रण थोड़े मिलेगा, फिर सभी तो पढ़े लिखे हैं। चर्चा करने को बहुत कुछ होता है। मेरे घर में सब कितना रस लेते हैं, जब भी मैं कुछ बोलती हूँ। रोज़मर्रा की बातचीत में कवियों, लेखकों के कथनों को दृष्टांत के रूप में उद्धृत करना आदत में है। मुझे खुद स्पेस बनाना होगा। मुक्ता सजग हो गई। गृहस्थी में हाथ पर हाथ धर के गप नहीं मारी जाती है। स्कूल का खिलंदड़ापन हमेशा थोड़े रहता है। मुक्ता मटर छीलती सास ननद के बीच घुस गई। अभी एक दो मटर ही छीली थी कि स्नेहा, भाभी मटर मैं और माँ छील लेंगे, आप छत से कपड़े ले आइए, कहने लगी। हाँ सूख गए होंगे। सास जी ने भी अनुमोदन कर दिया। मुक्ता के पास कोई चारा नहीं बचा। हाथ की मटर छोड़कर पीछे के दरवाजे से आंगन में आ गई। आंगन से लगा किचन गार्डन। किचन गार्डन में लगा भीगा भीगा पुदीना भी उसके कुम्हलाए मन को सहला नहीं पाया। गार्डन के बाईं ओर एक छोटा गेट जो सुमित के ताऊ जी के आम के पेड़ों से घिरे मकान में खुलता है। इसी पीछे के दरवाजे से निकलकर सुमित उसे ताऊ जी के यहाँ डिनर में ले गया था। शादी के अगले दिन की ही बात थी। सुमित की दो चार दिनों की ही छुट्टियां बची थी। ताई जी ने नौ दंपत्ति के स्वागत में दिए जाने वाले भोज को निष्कंटक रखने के लिए शादी की औपचारिकताओं के निपटते निपटते हमें अपने यहाँ रात्रि भोज में आमंत्रित कर दिया। मुक्ता दुल्हन बनी सुमित के साथ जब पीछे के दरवाजे से खुले आंगन में आई तो जगह बहुत अनजानी सी लगी। ऐसा लगा जैसे किसी फलों के बाग से होकर गुजरना है। गेट पार करते ही सुमित ने मुड़कर अपने घर की ओर देखा और मुक्ता को अपनी बाहों में भर लिया। वन प्रदेश की नीरवता और सुशांत युगल। चले, सुमित नहीं बोला था। मुक्ता सकुचा गई। एक मधुर मुस्कान अधरों पर तिर गई। दाईं ओर मुड़ी सीढ़ियों की तरफ और बिना गिने चढ़ गई। उसके घर में छत में जाने के लिए तेईस सीढ़ियां हैं और कॉलेज में लाइब्रेरी दूसरी मंजिल में है। वहां जाने के लिए तीस सीढ़ियां चढ़नी पड़ती हैं। कपड़े सूख चुके थे, तार से बटोरे, कुछ नीचे गिर गए थे। हवा थोड़ा तेज थी। मुक्ता ने गट्ठर बना दिया। धूप अलसाई पसरी हुई थी। चारों ओर नजर दौड़ाई, कोई एकाएक दिखा नहीं। जल्दी क्या है? मुक्ता ने गट्ठर से अपना ब्लाउज निकाला, सिर पर रखा और मुंडेर पर हाथ टिका दिए। पेड़ों के बीच एक औरत घास काट रही है।
जहाँ से दूध आता है, उनकी बहू है। पीली भूरी धोती और लाल ब्लाउज में वह झुरमुट में लुका छिपी करती सी लग रही है। काफ़ी देर हो गई है उसे घास काटते। दो गट्ठर बने हुए हैं, लकड़ियाँ भी बीनी हुई हैं। बाग में कितनी चीज़ें मिल जाती हैं। हवन के लिए आम की लकड़ियाँ, बंदरवार के लिए आम के पत्ते। वैसे बाग में केवल आम के ही पेड़ नहीं हैं, पूलम, लीची, आड़ू की भी अच्छी खासी संख्या है। चकोतरा भी दिख रहा है। आम पर क्या बौर आई हुई है। पूलम, आड़ू फूलों से नहाए हुए हैं। ताऊ जी का बगीचा भी बहुत बड़ा है। पेड़ों के झुरमुट में मकान के बस कुछ हिस्से दिखते हैं। कहने को मकान लगे हुए हैं, दरअसल बाग लगे हुए हैं। मकान बहुत दूर और दिल तो धीरे धीरे बाग और गेट के किस्से फूटने लगे थे। हमने तो सब कुछ जेठ जी पर छोड़ दिया था। सुमित के पापा को कहाँ थी फुर्सत। उद्धारों से सास जी जितना ढकती उससे अधिक छलक जाता। खैर, बच्चों ने ताऊ ताई के प्रति अपने आदर भाव में कोई कमी नहीं आने दी और प्रकट रूप से दोनों परिवारों के मध्य परस्पर प्रेम और सम्मान की लोग मिसाल देते हैं। कुल चौबीस सीढ़ियां थीं, एक ज़्यादा चढ़नी उतरनी पड़ेगी। मुक्ता कपड़ों की तह कर चुकी थी सावधानी से। पिछली बार पैंट सीधी नहीं की थी, एक बार फिर चेक किया, सब ठीक लगा। सब कुछ ठीक ही लगता है, मगर चूक दुबक कर बैठी रहती है, फिर रंगे हाथों पकड़वाती है। फिलहाल तो कुछ नहीं नजर आया। दीवान पर कपड़े एक तरफ रख दिए। कमरे की ओर जाते हुए रसोई में नजर डाली। सास जी चावल चढ़ा चुकी थी। स्नेहा सलाद की तैयारी कर रही थी। बगीचे के ताजे हरे खीरे और लाल टमाटर चिलमची में रखे हुए दिखे। सास जी का साम्राज्य सचमुच बड़ा दमदार है। प्रकृति की इस ताजगी और कोमलता में भी एक ठसक है। कपड़े अलमारी में रखे, तभी नज़र मोती जड़े पर्स पर पड़ी। सुषमा ने खुद अपने हाथ से बनाकर शादी में दिया था। यह उसके लिए बहुत खास था, इसलिए नहीं कि सहेली ने गिफ्ट किया। उसने तो कढ़ा हुआ मेजपोश भी दिया है। पर्स में सुमित की चिट्ठियां रखी हैं, गुलाबी लिफाफे। क्या टाइम हुआ होगा? सवा बज रहा है। अभी सुबोध के आने में आधा घंटा है। मुक्ता ने दो तीन चिट्ठियां निकाली, थोड़े पर्दे खींचे और पलंग पर पसर गई। दो तकियों पर सिर टिकाए। आधा घंटा चुपचाप निकल गया। पीछे साइकिल खड़ी करने की खड़खड़ हुई। सुबोध आ गया था। कॉलेज की फुटबॉल टीम में है। आजकल अभ्यास जोरों पर है। तामझाम रखने की आवाज़ें, थोड़ा ठहर कर नहाना, सास जी की रोज की हिदायत। कुछ बातें रोज एक जैसी होती हैं। सुबोध प्यारा एहसास, अकारण भी भाभी बोलता है। गर्मी अपना असर दिखाने लगी थी। नन्ही नन्ही अमियाँ झुंडों में दिखने लगी। आड़ू की भी बहार थी। कुल बारह पेड़ हैं, पांच आम के, बाकी दो लीची, दो पूलम, दो आड़ू और एक चकोतरे का। सारे गिन लिए। अब क्या पत्ते भी गिन लूं?
समय ही समय, तीन दिनों के बराबर एक दिन हो रहा है। मकान के बरामदे से लगी फुलवारी भी अच्छी है। गुलाबी, पीले और सफ़ेद बोगनवेलिया तो मकान के हर तरफ़ हैं। पेड़ पौधों के रोज बदलते रंग और रूप जीवन की गति का एहसास करा देते हैं। इनकी छाल में छायावादी कवियों के धूप में छाया को तलाशने वाले दर्शन के रहस्य को समझा, मगर Hindi Sahitya के इतिहास को देखना लंबे दिनों के उबाऊपन की बोझिलता को और बढ़ा देता। शाम होती है, एक दिन और बीता, उपलब्धि बन मन को बहला जाता, पर गर्मियों की शामें यूँ ही कहाँ गुजरती हैं। छत में हो आई, सब्ज़ी दाल का हिसाब समझ लिया। गैलरी से कुछ बातचीत की आवाज़ें आ रही हैं, दीदी आई हुई हैं। बाल ठीक किए दर्पण में देखा, कपड़ों में हाथ फेरा। दीदी प्रणाम कहते हुए पैर छुए। जीती रहो, कैसी चल रही है पढ़ाई? यहाँ से तो कोई गाइडेंस मिलती नहीं भाई, सब साइंस वाले हैं। वैसे आर्ट्स में तो गाइडेंस की ज़रूरत भी क्या है? पढ़ाई ठीक हो रही होगी, बना लो नोट्स। एग्ज़ाम में कैसे लिखना है, नोट्स से प्रैक्टिस हो जाती है। ठीक है, तुम देखो, मैं और स्नेहा ज़रा बाज़ार जा रहे हैं। माँ जी अभी अभी ताई जी की तरफ़ गई हैं, आ जाएँगी थोड़ी देर में। नेहा जल्दी कर, और घर खाली हो गया। माँ जी मेरे नोट्स वहाँ घर में हैं, चली जाती हूँ, अगर आप कहें परीक्षा तक वहीं रह लेती हूँ। मुक्ता मुझे सास जी बोला कर, माँ तो जन्म देने वाली होती है। मुक्ता लंबे समय तक सास जी को कोई संबोधन नहीं दे पाई, ऐसे ही काम चल गया। वह तो रोहित के पैदा होने के बाद ही उसकी जीवा सास जी बोलने लगी। सुबोध साथ आया, एक दिन की प्रैक्टिस छोड़कर। पापा उसको रोक रहे थे। मुक्ता ने समझाया, चकराता से लाए राजमा का पाँच किलो का थैला जस का तस सुबोध के बैग के साथ रख दिया गया। माँ ने टीका लगाया और पापा ने सौ सौ के पाँच नोट जेब में खोस दिए। सुबोध जा चुका है। मुक्ता ने एक लंबी सांस ली। ससुराल के एहसास से मुक्ति। सबसे पहले चिट्ठी सुमित को, मैं अपने घर हूँ, अब यहाँ के पते पर भेजना। वैसे पढ़ाई का जैसा हाल है मत ही लिखना। ढाई महीने मुक्ता पुराने खोल में आ गई। भक्ति काल, सूफी संत कवि, हिंदी भाषा का विकास, गद्य साहित्य, आधुनिक युग, लौकिक संस्कृत, प्राकृत। झोंक दिया था मुक्ता ने खुद को। इधर परीक्षाएँ निपटी, उधर पत्रों का पुलिंदा डाकिया लिए खड़ा था। अभी वायवा और होना था, मगर कब कुछ निश्चित नहीं। सुमित आ गए थे, कोर्स पूरा हो गया। पंद्रह दिनों बाद ज्वाइनिंग है। पिथौरागढ़ पोस्टिंग हुई। घर में चहल पहल का माहौल। बधाई देने आए रिश्तेदारों की आओ भगत। कथा का आयोजन भी हुआ। सास जी को अपने मायके विकास नगर जाना है, अपनी सास के भतीजे के यहाँ ऋषिकेश जाना है। बहुत मानते हैं सास जी को। सुमित व्यस्त रहा माँ के साथ। रात को सब भाई बहन सुमित को घेर कर बैठ जाते। बचपन के कारनामों में लोटपोट होते रहते। दादी भी आ गई थी दीदी की शादी के किस्से, फिर पापा के बड़प्पन के अनगिनत।
एक दो दिन तो सुबोध झोंकों में वहीं ढुलक गया। सास जी ने ओढ़ना डाल दिया। दिन भर का थका हुआ, उठाना मत, यहीं सो जाएगा। ड्राइंग रूम से किताबें समेटकर जब मुक्ता लौटी तो दोनों भाई कुंभकर्णी निद्रा में। अचानक कुछ समझ में नहीं आया। वापस जाकर ड्राइंग रूम में सोफे में लेट गई। दस दिन बाद एक नए सफ़र की तैयारी का विचार आया। पहले वाइवा ठीक निपट जाए, परसों है, इस बार डेट न खिसके। दो बार एग्जामिनर आ नहीं पाए, पढ़ते पढ़ते दिमाग खराब हो गया। सोचते सोचते कब नींद ने अपने आगोश में ले लिया, पता ही नहीं चला। सपने में सुमित ने जैसे बाहों में भरा हो, आँख खुल गई। सुमित ने होठों पर उंगली रख दी, वह सपना नहीं था। पैंतीस साल गुजर गए। सुमित के साथ राज्य के सभी वन क्षेत्रों का भ्रमण कर लिया। ज़िम्मेदारी थी तो ठाट भी कम नहीं रहे। सम्मान भी बहुत मिला। इस बीच बहुत कुछ हुआ। स्नेहा का विवाह हुआ, शहर में ही है। लड़का इंजीनियर था, परिवार में पहला। बाप रे क्या नखरे। सुमित ने अपना मुँह बंद किया और जेब खोल दी। सास जी ने जेवरों की पोटली तो संभाली थी इसी दिन के लिए। मुक्ता को मुँह दिखाई में घर का कोई परंपरागत खानदानी जेवर नहीं मिला था। बाज़ार से तभी तभी खरीदी एक अंगूठी पहना दी थी। घर में पहली बहू का इतना फीका स्वागत। उसे दुल्हन बनी भाभी के गले में माँ का अपना कुंदन का हार डालना याद आया था। भाभी करवा चौथ में उसी हार को पहनती हैं। रात में सुमित ने डायमंड रिंग पहनाई, सिर में हाथ फेरा और मुक्ता सब कुछ भूल गई। ना मांगू सोना चांदी, ना मांगू हीरा मोती। देता है दिल जो दिल के बदले, सच है, पति के प्यार के सामने सब बेमानी। सुबोध एनडीए में निकल गया था। पहले प्रयास में ही। अब तो फुल कर्नल है, कमांड भी कर चुका। आजकल सिकंदराबाद में है बीवी बच्चों के साथ। सुमित डीएफओ बने, परिवार का रुतबा बढ़ा, बेटी का विवाह हो गया था। बेटे ने इंजीनियरिंग की स्नातक डिग्री हासिल की, आगे की पढ़ाई के लिए अमेरिका चला गया। सुमित तो चाहते थे कि उनके सर्विस में रहते रोहित भी खाने कमाने लग जाए, बल्कि शादी भी हो जाए, लेकिन रोहित पीएचडी करना चाहता था, वह भी अमेरिका से। सुमित रिटायर हो गए और अपने प्रिय शहर देहरादून आ गए। देहरादून पहले जैसा नहीं रहा, नए राज्य उत्तराखंड की राजधानी क्या बना, दूर दूर तक हरियाली का पता नहीं। पहले सारा जंगल था, अब कंक्रीट के जंगल उगाए हर जगह। जमीन के खरीद फरोख्त जोरों पर। ताऊ जी के दो बेटों ने अपने अपने मकान बना लिए थे। तीसरा लंदन में है। इधर भी दोनों भाइयों के मकान बन गए थे। सास जी अभी तक तो पुराने मकान में ही रह रही थी। वैसे अब बस की बात नहीं रही, बुढ़ापे ने असर दिखाना शुरू कर दिया है। कई बार कहा, फिर एक दिन सुमित ज़बरदस्ती उठाकर ले आए, रोज़मर्रा के सामान के साथ। बाकी पुराने घर में ही है। विश्वास ही नहीं होता कि सास जी जो रसोई घर, बगीचा, छत, आँगन सब जगह एक साथ दिखाई देती थीं, अब इतने छोटे दायरे में सिमट गईं।
अपने कमरे में ज़्यादातर समय लेटे लेटे ही बीतता है। सुबह शाम बरामदे में बैठ जाती हैं, आराम कुर्सी में। शाम को चाबी लेकर जाती हैं बरामदे में। वहीं से छड़ी टेक टेक कर पुराने घर चली जाती हैं। दिया बाती करने। कुछ ठीक ठाक भी करती होंगी। कुछ ध्यान आ जाता है, ढूंढती भी हैं। अपने हिसाब से तजबीज करती रहती हैं। यादाश्त तभी ठीक है। मुक्ता को इस बात की बड़ी फ़िक्र रहती है कि कहीं बाथरूम में गिर न जाएँ। उसने सास जी को नहलाने धुलाने का काम सब अपने हाथ में ले लिया। नौबत रात डायपर पहनाने की भी आ गई। किसी को रख लो माँ जी के लिए, प्राय सुमित मुक्ता की व्यस्तता देखकर कह देता। देखती हूँ, मुक्ता कह देती, लेकिन उसकी मंशा लग नहीं रही थी। उसे काम वाली पर ज़्यादा विश्वास नहीं है। अभी इतनी नौबत नहीं है। अपने रोज़मर्रा के काम तो वह खुद कर लेती है। वे नहा भी लें, पर मैंने अपने डर से नहलाना धुलाना अपने हाथ में ले लिया। फिर कोई ऐसा कर भी नहीं सकता, सफ़ाई भी तो चाहिए। कोई ज़्यादा काम नहीं है, कपड़े कमला धो देती है, मुक्ता कहती। सुमित कुछ दिनों के लिए चुप हो जाता, बाल बनाते, क्रीम दवाई लगाते। सास जी गाँव ज़मीन की कई दास्तानें मुक्ता को सुनाती, बातें कई बार दोहरा भी जाती। मुक्ता अपेक्षित जिज्ञासा दिखाती रहती। आखिर इंसान को केवल खाना सोना नहीं है, उसे बोलने बतियाने वाला भी चाहिए। दीदी भी आती रहती हैं, अब कम आ पाती हैं, घर में छोटा पोता है। दीदी के आने से मुक्ता को ज़रा राहत मिल जाती। कुछ लाना तो नहीं है पुराने घर से, मैं जल्दी में हूँ। दीदी का माँ जी से ये कहना मुक्ता को हैरान करने लगा था। ऋषिकेश इंद्रमणि के यहाँ से भागवत का कार्ड आया हुआ है, मेरे नाम से है। तेरी राह देख रही थी, बड़े दिनों में आई। कार्ड तो सास जी अधिकतर सब आपके ही नाम से आते हैं, देख तो लेते हैं ये। मुक्ता रोक नहीं पाई, बीच में बोल पड़ी। वह तो ठीक है, पर ये इसकी दादी के मायके से आया है, मुझे बहुत मानते हैं। सास जी थोड़ा ठहर ठहर कर बोल रही थी। मुक्ता ने कमला को चाय के लिए कह दिया, साहब की मत बनाना, ताऊ जी की तरफ़ गए हैं। दिमाग गर्म हो गया था। मैं केवल गाँव की अनसुया प्रेमा और ताई जी की बीते जमाने की बातों की साझेदार हूँ। कोई काम की बात क्या मुझसे नहीं की जा सकती? पुराने घर की चाबी के योग्य नहीं हूँ मैं। मुक्ता का दिल रिस रहा था। ज़िंदगी बीत गई, क्या कमाया मैंने? चाय बरामदे में आ गई। दीदी पुराने घर से लौट रही थी। हाथ में सास जी की चेकबुक थी। मुक्ता कुछ नहीं बोली, बस अपमानित होती रही। अपमान के कई चेहरे हैं, पर रंग एक ही है, स्याह। मुक्ता विवर्ण हो गई। घुटन ने उसे जकड़ लिया। पाँच हज़ार का लिख दे, सास जी बोली। यहाँ पर दस्तक कर दीजिए माँ जी। सास जी ने चाय का ग्लास ज़मीन में रख दिया और समय होता तो मुक्ता पकड़ लेती। आज वह मूर्तिवत बनी रही।
सुमित तो समापन में जाएगा, तू कल जा रही है, इंद्रमणि को पकड़ा देना। चेकबुक वहीं रख दे और चाबी लगाकर दे दे। ठीक है। दीदी ने चेक अपने पर्स में डाला, चेकबुक संभाली और पुराने घर की ओर चल दी। वापस आई, सास जी को चाबी थमाई और तेज कदमों से गेट की तरफ बढ़ गई। कमला ने चाय के जूठे बर्तन समेटे और रसोई की ओर जाने लगी। दाल मूंग की सब्जी गोभी की बना देना, दाल में मसाले कम डालना तुझे पता ही है। मुक्ता कमला से कहकर अपने कमरे में आ गई। सास जी बाथरूम में है। मुक्ता ने कान उधर लगा दिए। मुंह हाथ धोने की आवाज़ आई। नल बंद हो गया। उड़का हुआ दरवाज़ा खुला। बाहर निकलकर बरामदे की ओर बढ़ी। पूजा का समय हो गया। मुक्ता ने खिड़की से देखा, सास जी पुराने घर की ओर जा रही हैं, झुकी हुई धीरे धीरे। देह बदल गई, दम भी छीड़ हो रहा है, मगर मुक्ता को आहत करने की पूरी ताकत है। मुक्ता ने एहसास को झटक दिया। सुमित सही कहते हैं, मैंने दे दी है ना तुम्हें अपनी ज़िंदगी की चाबी, अब तुमको और किस चाबी की ज़रूरत है? वाकई, और क्या चाहिए? मुक्ता ने रॉबर्ट ब्राउनिंग पढ़ा है, हिम्मत वाला हर खराबी से कुछ बेहतरीन निकाल लेता है। मुक्ता को अब पीछे नहीं आगे देखना है। बेटा तू परदेश में है, मुश्किल से महीना भर हुआ है, तो खुद को आउटसाइडर महसूस कर रहा है। मैं मैं बेटा पिछले सैंतीस साल से अपने घर में आउटसाइडर रही हूँ। अपनों के बीच में आउटसाइडर होना कैसा होता है यह तू कभी भी जान नहीं सकता। पर एक वायदा है तेरी माँ का तुझसे, तेरी माँ तेरी पत्नी को आउटसाइडर महसूस नहीं होने देगी। उसे अपनी असली दौलत सौंपेगी, अपनेपन की, विश्वास की। मुक्ता उठी, बाथरूम गई, हाथ मुंह धोया, बरामदे में आई और बाहर की लाइट जला दी। अभी आप सुन रहे थे सरोजिनी नौटियाल जी की लिखी कहानी आउटसाइडर।